अभी 19 जुलाई को बार एंड बेंच के इंस्टाग्राम हैंडल पर एक पोस्ट आया, grabbing a woman's hand, threatening her without lustful intention does not outrage her modesty, Kerala High Court. इसके कमेंट्स में एक बार जाइए और देखिए किस तरीके से the public outrage is taking place. Everybody is bashing the Kerala High Court for stating this in one of its judgments. ये साधारणतः देखने में उतना बुरा नहीं लगता। बहुत सारे लोग हैं जिन्हें लॉ, judgement, ऑबिटर, रेशियो, इन सब के बीच का कोई अंतर नहीं पता होता। कैजुअल रिमार्क्स क्या होते हैं इन सब विषयों में उनको जानकारी नहीं होती। अगर वो ऐसी बातें करते हैं तो ये सब समझा जा सकता है, लेकिन जब आप देखते हैं ये लॉ ग्रेजुएट्स, लॉ फील्ड के लोग, एडवोकेट्स, लॉयर्स, वो इस तरीके के कमेंट्स कर रहे हैं, it becomes a little bit disheartening to see what is happening. So इस केस में the intention of Kerala High Court was grabbing a woman's hand without lustful intention. मतलब ये नहीं है कि कोई ऑफेंस नहीं हुआ, it is just that कि ये आउटरेजिंग the modesty के ऑफेंस में नहीं आता। मैं अगर किसी को गुस्से में एक थप्पड़ मार देता हूं तो उसको हम सेक्सुअल असॉल्ट में नहीं गिनेंगे, हम उसको असॉल्ट में गिनेंगे, हम उसे हर्ट में गिनेंगे, क्योंकि डेफिनेशंस अलग हो जाती हैं, ऑफेंसेस अलग हो जाते हैं। सिर्फ इस चीज में, उस पूरे लंबे चौड़े judgement में ये उतना सा पार्ट था कि ये आउटरेजिंग the modesty में नहीं आएगा, बाकी सारी चीजें जो करी हैं वो ऑफेंस है, उसके लिए सजा दी जाएगी, but this is not the part of it. और उसमें बहुत सारे लोग कह रहे हैं इंटेंशन कैसे पता करेंगे। Well, that is where the entire criminal law revolves. Criminal law में दो ही चीजें तो जरूरी हैं, एक्टस रियस और मेंस रिया। मेंस रिया को भी तो प्रूव करना पड़ेगा, that is the entire intention वाला एस्पेक्ट, उसको प्रूव करना ही तो क्रिमिनल लॉ में किसी भी कन्विक्शन का उद्देश्य होता है, किसी भी कन्विक्शन का मीडियम होता है। So when you check these stories, इस तरीके का आउटरीच देखने को मिलता है। Similar thing happened with Uttarakhand High Court on 20th, the very next day. Uttarakhand High Court said rape law misused like a weapon by women in modern society. अरे बहुत सारे लॉज मिसयूज होते हैं, ऐसे तो हर लॉ मिसयूज होता है। True, yes, that is what is being pointed out, right? See, the case in question was of two people consensually living together, having physical relationships together. When the relation got sour, the woman said alleged rape against the guy. Court in this case pointed out कि भाई इसको बहुत गलत तरीके से मिसयूज किया जा रहा है, आज की सोसाइटी में हम ये बहुत देख रहे हैं, एंड बहुत सारा डेटा भी इस तरफ कह रहा है। इसका मतलब ये नहीं है कि कोर्ट कह रहा है कि ज्यादातर ऑफेंसेस ऐसे होते हैं या फिर बहुत सारे ऑफेंसेस ऐसे होते हैं, ऐसा नहीं है। But this is happening very commonly. Similar thing we saw जब कोर्ट ने यह कहा कि यार पॉक्सो के केसेस आजकल बहुत आ रहे हैं, specifically related to childhood romantic relationships, relationships between 16, 17 years, almost 18 year old kids, right?
तो उसको क्रिमिनलाइज नहीं करना चाहिए। That's what the court was saying. A lot of people made hue and cry about this कि अरे यार इस तरीके से तो चोरी भी बहुत हो रही है, उसको भी डिक्रिमिनलाइज कर दो। That's not the point. जब आप शायद 15 साल के रहे होगे और आज जो बच्चा 15 साल का है उसके एक्सपोजर में बहुत अंतर है। And the court is not saying कि ये क्रिमिनल ऑफेंस नहीं होना चाहिए। The court is saying कि अगर एक बच्चा है 17 साल का और 17.5 साल का या 16 साल का, उन बच्चों में अगर इतनी समझ है कि वो क्या कर रहे हैं तो आप किसको सजा दोगे, लड़के को या लड़की को? Because POCSO Act is gender neutral. POCSO Act ये नहीं कहता कि लड़के की गलती है या लड़की की गलती है। पॉक्सो एक्ट तो इसमें दोनों को सजा देगा। तो कोर्ट ये कह रहा है कि भाई ऐसी परिस्थितियों में आप भले उनको काउंसलिंग के लिए भेज दीजिए, पर इसको क्रिमिनलाइज मत कीजिए, इसके लिए सजा का प्रावधान मत रखिए। Because that's what kids do. Kids these days या kids since forever have been like this, and उसको कंट्रोल करने के लिए उनको आप जेल नहीं भेज सकते, उनको आप सुधार गृह नहीं भेज सकते, उनकी आप काउंसलिंग करवा सकते। कोर्ट्स बहुत सारी बातें बोलती हैं, कई सारी चीजें बहुत कैजुअल तरीके से बोली जाती हैं। आप किसी जॉब में होते हैं तो उस जॉब से रिलेटेड बातें आपके लिए रोजमर्रा की चीजें हो जाती हैं, किसी अन्य व्यक्ति के लिए बहुत बड़ी बात हो सकती है। जब कोर्ट में एडवोकेट्स जाते हैं, आर्ग्यू करते हैं, तो जजेस और वकीलों के बीच में भी एक रैपोर्ट बन जाता है। जजेस भी वकीलों के साथ कैजुअली मस्खरी करते हैं और वकील भी जजेस के साथ करते हैं। This is how the entire structure works. इसमें से एक छोटा सा वीडियो उठा करके वायरल कर दिया जाता है एंड एवरीबॉडी सेज हाँ ये कर लो पहले। This is something which I don't expect common people to understand. I don't expect layman to understand कि हाँ क्या चल रहा है। But I seriously do expect law students, judiciary aspirants, advocates and lawyers to understand what is happening, read the entire judgment, understand the entire picture and सिर्फ खुद ना समझें, समझाएं भी। उंगली उठाने से पहले पूरी बात जानें, तभी तो जज बन पाओगे। अगर पूरी बात सुने बिना फैसला बता दिया तो जज कैसे बनोगे?